दोस्तों, कुछ दिन पहले होंडा मोटर्स इंडिया ने बिलो 200 सीसी सेगमेंट में एक धमाकेदार बाइक हॉर्नेट 2.0 को लॉन्च किया है। ये बाइक इस प्राइस रेंज की दो बाइक के साथ कम्पीट करता है। एक है TVS Apache RTR 200 4V और दूसरा है बजाज पल्सर NS 200। कुछ दिनों से आप रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैं इन बाइक्स का एक कंपैरिजन वीडियो बनाऊं और आज की इस वीडियो में मैं आपको नई Honda Hornet 2.0 and TVS Apache RTR 200 4V का एक डिटेल कंपैरिजन देने वाला हूं। आप इस वीडियो को आखिर तक देखकर आपका ओपिनियन मुझे बताइए। Hello and welcome back to the bikers diary YouTube channel और मैं हूं अमित और आप सभी का स्वागत करता हूं इस चैनल की और एक नई वीडियो में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर दी bikers diary फैमिली से जुड़ जाइए। डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram ID and Facebook page का लिंक आपको मिलेगा। आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो उसमें मैसेज कर सकते हैं। कंपैरिजन का पहला पॉइंट है प्राइस। आज की डेट में होंडा हॉर्नेट 2.0 की एक शोरूम प्राइस kolkata है one lakh twenty eight thousand seven hundred and forty rupees and TVS Apache RTR 200 4V का एक शोरूम प्राइस kolkata है one lakh twenty nine thousand five hundred and fifty rupees. मतलब दोस्तों, दोनों बाइक का प्राइस में बस एट हंड्रेड रुपीज़ का फ़र्क है। अब कंपेयर करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा bike value for money bike है। कंपैरिजन का दूसरा पॉइंट है technical specification. Honda Hornet 2.0 में 184.4 CC single cylinder air cooled two valve full injected engine मिलेगा। ये engine maximum 17.3 PS power provide करेगा at 8500 RPM and maximum torque provide करेगा 16.1 न्यूटन मीटर एट 6000 RPM। इस बाइक में प्रोग्राम्ड फ्यूल इंजेक्शन यानी PGM-FI technology का यूज़ हुआ है और इस बाइक में one down four up pattern का फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा। किक स्टार्ट का ऑप्शन इस बाइक में नहीं है। माइलेज की बात करें तो लगभग 40 के एम पी एल माइलेज इस बाइक में आपको मिल जाएगा। वही दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V में 197.75 cc oil cooled four valve fuel injected O three C engine मिलेगा, जो 8500 RPM में maximum 20.7 bhp power and 7500 RPM में maximum 16.8 newton metre torque provide करेगा। इस बाइक में आरटी स्लीपर क्लच का यूज़ हुआ है। और दोस्तों, इस बाइक में भी one down four up pattern का फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा। माइलेज की बात करें तो इस बाइक का mileage on an average 45 to 50 K M P L है। इस पॉइंट पे देखें तो होंडा हॉर्नेट 2.0 से TVS Apache RTR 200 4V का engine specification and performance better है। TVS Apache RTR 200 4V में oil cooling system, four valve and slipper clutch मिलेगा, जो होंडा हॉर्नेट 2.0 में नहीं मिलेगा। इसके अलावा TVS Apache RTR 200 4V में ग्लाइड थ्रू टेक्नोलॉजी सिस्टम मिलेगा, जो होंडा हॉर्नेट 2.0 में नहीं है। लेकिन होंडा हॉर्नेट 2.0 का इंजन ज़्यादा स्मूथ है। फिर भी TVS Apache RTR 200 4V का इंजन मुझे ज़्यादा अच्छा लगा इसकी फीचर्स के वजह से।
Comparison का तीसरा पॉइंट है braking system. Honda Hornet 2.0 का फ्रंट व्हील में twin piston caliper 276 millimetre diameter का petal disc brake with single channel ABS मिलेगा। आप यहाँ पे एबीएस सेंसर और यहाँ पे एबीएस सेंसर प्लेट को देख सकते हैं। इस बाइक का रियर व्हील में सिंगल पिस्टन कैलिपर 220 मिलीमीटर डायमीटर का पेटल डिस्क ब्रेक मिलेगा। रियर व्हील में किसी प्रकार का सेंसर का यूज नहीं हुआ है। वही दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V में डुअल चैनल एबीएस मिलेगा। इस बाइक का फ्रंट व्हील में dual piston caliper 270 millimetre rotopetal disc brake दिया गया है और यहाँ पे फ्रंट व्हील में एबीएस सेंसर प्लेट देखने को मिलेगा। इस बाइक का रियर व्हील में single piston caliper 200 millimetre rotopetal disc brake दिया गया है और इस बाइक का रियर व्हील में भी आप एबीएस सेंसर प्लेट को देख सकते हैं। इस पॉइंट पे देखें तो Honda Hornet 2.0 से TVS Apache RTR 200 4V का braking system and safety features better है, क्योंकि इस बाइक में डुअल चैनल एबीएस मिलता है। कंपैरिजन का चौथा पॉइंट है frame and suspension. Honda Hornet 2.0 में आपको डायमंड टाइप फ्रेम देखने को मिलेगा एंड रियर साइड में बॉक्स टाइप स्विंग आर्म दिया गया है। इस बाइक का फ्रंट में आपको शावा कंपनी का अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलेगा। इस बाइक का रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन दिया गया है। वही दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V में racing origin split cradle chassis का यूज हुआ है। रियर साइड में बॉक्स टाइप स्विंग आर्म यहाँ पे भी मिलेगा। इस बाइक का फ्रंट में KYB का 35 मिलीमीटर डायमीटर वाला टेलीस्कोपिक सस्पेंशन के साथ साथ रियर में मोनोट्यूब फ्लोटिंग पिस्टन के साथ 7 स्टेप एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। इस पॉइंट पे देखें तो Honda Hornet 2.0 का फ्रंट सस्पेंशन बहुत ही एडवांस्ड है, यहाँ तक फ्रेम भी बेटर है। रियर सस्पेंशन दोनों बाइक का लगभग सेम है। कंपैरिजन का पांचवा पॉइंट है ground clearance, seat height, wheel base and kerb weight. Honda Hornet 2.0 का ग्राउंड क्लियरेंस है 167 मिलीमीटर, व्हील बेस है 1355 मिलीमीटर। इस बाइक का कर्ब वेट है 142 केजी एंड सीट हाइट है 780 मिलीमीटर। वही दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V का ग्राउंड क्लियरेंस है 180 मिलीमीटर, व्हील बेस है 1353 मिलीमीटर, सीट हाइट है 800 मिलीमीटर एंड कर्ब वेट है 153 केजी। इस पॉइंट पे देखें तो दोनों बाइक का wheel base and kerb weight लगभग सेम है, लेकिन TVS Apache RTR 200 4V का ground clearance and seat height Honda Hornet 2.0 से ज़्यादा है। कंपैरिजन का सिक्स्थ पॉइंट है instrument cluster. Honda Hornet 2.0 में fully digital liquid crystal type instrument cluster मिलेगा, जिसमें RPM meter, speedometer, time, battery voltage, fuel status, gear position indicator, odometer, twin trip meter के साथ साथ ABS indicator, turn light indicator, neutral indicator, high beam indicator and engine malfunction indicator भी दिया गया है।
दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V में व्हाइट बैकलिट वाला फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। ये instrument cluster smart X connect features के साथ लैस है। मोबाइल ऐप के मदद से आप इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में turn by turn navigation, lean angle, call and SMS alert, crash alert, low fuel warning जैसे बहुत सारे unique features dedicated info button के मदद से देख पाएंगे, जो कि स्विच कंसोल में दिया गया है। और इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में lap timer, zero to sixty timer, top speed recorder जैसे फीचर्स के साथ साथ rev counter, time, speedometer, twin trip meter, fuel status, odometer जैसे कॉमन फीचर्स मिलेगा। इसके अलावा engine malfunction indicator, ABS indicator, neutral indicator, low fuel indicator, turn light indicator, high beam indicator जैसे कॉमन फीचर्स भी दिया गया है। इस पॉइंट पे देखें तो TVS Apache RTR 200 4V का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत ही एडवांस्ड है और बहुत सारे यूनिक फीचर्स है जो, जो Honda Hornet 2.0 में नहीं है। कंपैरिजन का सातवां पॉइंट है लुक्स। Honda Hornet 2.0 का ओवरऑल डिज़ाइन इस तरह से किया गया है जिससे ये बाइक एक प्रीमियम बाइक की तरह दिखता है। एजी कट पैनल्स की वजह से बहुत ही अच्छी स्टाइलिंग इस बाइक में मिलेगा। सामने से देखें तो हेडलाइट वाइजर का दोनों साइड में बॉडी कलर से मैच्ड पैनल्स यहाँ पे आप देख पाएंगे। वाइजर के ऊपर यहाँ पे होंडा बैजिंग भी देखने को मिलेगा। इस बाइक में 12 लीटर कैपेसिटी वाला फ्यूल टैंक दिया गया है। इस टैंक का मिडिल में यहाँ पे कार्बन फाइबर फिनिश मिलेगा और यहाँ पे मैट फिनिश दिया गया है। होंडा का लोगो भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। इस बाइक का इग्निशन की स्लॉट टैंक में ही है और ये फीचर्स इस बाइक की सेफ्टी बढ़ाने के साथ साथ एक प्रीमियम फील भी देता है। इस टैंक का जो एक्सटेंडेड काउल है उसमें मैट ब्लैक कलर का यूज हुआ है। यहाँ पे होंडा का थ्री डी एम्बलेम देखने को मिलेगा। टैंक का साइड में नई ग्राफिक्स के साथ हॉर्नेट बैजिंग भी दिया गया है। दोस्तों इस बाइक में एक बेली काउल भी मिलेगा और इस बेली काउल इस बाइक को एग्रेसिव लुक्स देता है। साइड पैनल की तरफ देखें तो आप देख सकते हैं कि हर जगह पे एक एजिनी स्टाइल दिया गया है जिससे इस बाइक का अर्गोनॉमिक्स बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पे 2.0 बैजिंग भी मिलेगा। रियर साइड पैनल में भी आप वही एजीनेस देख पाएंगे। टेल सेक्शन के इस हिस्से में कार्बन फाइबर फिनिश दिया गया है। दोस्तों इस बाइक में स्ट्रेट टाइप हैंडल बार मिलेगा। दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V में नेकेड स्ट्रीट फाइटर लुक्स मिलेगा। फ्रंट की तरफ से देखें तो एक नया हेडलाइट सेटअप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हेडलाइट का साइड काउल बॉडी कलर से मैच्ड है और यहाँ पे रेड स्टिकर्स के साथ कार्बन फाइबर फिनिश भी मिलेगा। फ्रंट मडगार्ड बॉडी कलर जैसा ही है और इसके ऊपर में टीवीएस रेसिंग ब्रांडिंग देखने को मिलेगा।
इस बाइक में 12 लीटर कैपेसिटी वाला मस्कुलर फ्यूल टैंक दिया गया है। टैंक का मिडिल में रेड कलर का स्ट्राइप्स मिलेगा। टैंक का दोनों साइड में टीवीएस का थ्री डी हॉर्स लोगो यहाँ पे देखने को मिलेगा। टैंक के साइड में आरटीआर बैजिंग के साथ साथ ब्लैक कलर का एयर स्कूप भी देखने को मिलेगा और इसके साथ साथ कार्बन फाइबर फिनिश स्टिकर भी देखने को मिलेगा। Side panel matte black colour का है और इसमें स्टिकर से एपाचे ब्रांडिंग किया गया है। टेल काउल की तरफ देखें तो टेल काउल में 204 भी ब्रांडिंग के साथ साथ red sticker and carbon fibre sticker भी आप देख पाएंगे। दोस्तों, इस बाइक में भी एक बेली काउल दिया जाता है जो इस बाइक को भी एक एग्रेसिव लुक्स देता है। इस बेली काउल की राइट साइड में RT slipper clutch and BS six branding और लेफ्ट साइड में आरटीएफआई ब्रांडिंग मिलेगा। और दोस्तों, इस बाइक में स्प्लिट टाइप हैंडल बार का यूज होता है। इस पॉइंट पे देखें तो Honda Hornet 2.0 का लुक्स मुझे ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा। कंपैरिजन का आठवां पॉइंट है इलेक्ट्रिकल। Honda Hornet 2.0 में एलईडी डीआरएल के साथ फुल्ली एलईडी हेडलाइट आपको मिलेगा। इस बाइक में आपको एलईडी इंडिकेटर्स भी मिल जाएगा और सबसे खास बात, इस बाइक में हैजार्ड फीचर्स बाय डिफॉल्ट आपको मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये चारों इंडिकेटर एक साथ जल रहा है। टेल लाइट की तरफ देखें तो हेडलाइट इंडिकेटर की तरह इस बाइक का टेल लाइट भी एलईडी टाइप है और इस टेल लाइट का शेप एक्स टाइप है और इस बाइक का रियर इंडिकेटर भी एलईडी टाइप है। दोस्तों, इस बाइक में डिसेंट क्वालिटी का स्विच कंसोल भी मिलेगा। लेफ्ट साइड में pass beam, high low beam, indicator and horn switch दिया गया है और राइट साइड में engine kill switch, hazard on off switch and electric start switch मिलेगा। दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V में क्लॉ टाइप एलईडी डीआरएल के साथ unique shaped fully LED headlight unit मिलेगा। इंडिकेटर्स की तरफ देखें तो क्लियर लेंस वाला non flexible turn indicators front and rear दोनों साइड में ही मिलेगा और ये इंडिकेटर्स बल्ब टाइप है और इस बाइक में फुल्ली एलईडी टेल लाइट का यूज हुआ है। स्विच कंसोल की तरफ देखें तो डिसेंट क्वालिटी का स्विच कंसोल इस बाइक में भी दिया गया है। लेफ्ट साइड में pass beam, high low beam, indicator, info switch and horn switch मिलेगा एंड राइट साइड में engine kill switch and electric start switch दिया गया है। इस पॉइंट पे देखें तो दोनों बाइक का इलेक्ट्रिकल सिस्टम लगभग सेम है। कंपैरिजन का नाइन्थ पॉइंट है wheels and tyres. Honda Hornet 2.0 का फ्रंट व्हील में 110 बाई 70 साइज का zapper type tubeless tyre and rear wheel में 140 बाई 70 साइज का ज़ैपर टाइप ट्यूबलेस टायर दिया गया है। इस बाइक की रिम 17 इंच डायमीटर वाला है। दूसरी तरफ TVS Apache RTR 200 4V का फ्रंट व्हील में 90 बाई 90 साइज का एंड रियर व्हील में 130 बाई 70 साइज का ट्यूबलेस रेडियल टायर मिलेगा। रियर व्हील में एक टायर हगर भी आपको मिलेगा और इस टायर हगर में आरटीआर ब्रांडिंग भी किया गया है। इस पॉइंट पे देखें तो Honda Hornet 2.0 का टायर ज़्यादा वाइड है, लेकिन TVS Apache RTR 200 4V का रियर टायर रेडियल टायर है।
Comparison का दसवां एंड आखिरी पॉइंट है seat. Honda Hornet 2.0 and TVS Apache RTR 200 4V दोनों बाइक में ही स्प्लिट सीट दिया जाता है, लेकिन मुझे Honda Hornet 2.0 का सीट ज़्यादा कंफर्टेबल लगा। तो दोस्तों, ये था इन दो बाइक का detail comparison. Honda Hornet 2.0 मुझे ज़्यादा ओवर प्राइस्ड लगा और TVS Apache RTR 200 4V मुझे एक वैल्यू फॉर मनी बाइक लगा। इन दो बाइक में से कौन सा बाइक आपको अच्छा लगता है कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले किसी वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, ride safe, जय हिंद, चाओ।